देखो ये जो सवाल है इससे रिलेटेड ये दो नंबर के ये सवाल है, ये 2021 में आया है और इस प्रकार का सवाल दो नंबर का आता ही है। देखो इसमें क्या करना रहता है, बस इतना ध्यान रखना, जैसे d y by d x बराबर लिखा है ना वन प्लस वाई स्क्वायर बटे वन प्लस एक्स स्क्वायर, अवकल समीकरण को हल कीजिए, देख लेना। हाँ, अवकल समीकरण से एक ठो एक नंबर का आता है, एक ठो दो नंबर का, एक ठो चार नंबर का। तो इसका पहचानने का सरल तरीका है, इसमें क्या करना रहता है, वाई वाई एक साइड, एक्स एक्स एक साइड। तो जैसे देखो ये डी वाई हो जाएगा, इसमें देखो वाई वाला, तो ये वाई वाला है तो इसको क्या है पक्षांतर कर देना, तो ऊपर है तो कहाँ जाएगा नीचे। वैसे ये डी एक्स कहाँ नीचे है तो कहाँ जाएगा ऊपर, तो ये इस प्रकार हो जाएगा डी एक्स बटा वन प्लस एक्स स्क्वायर। समझ में आया? देख लो वाई वाई एक साइड, एक्स एक्स एक साइड, बस ऐसी वाला आता है दो नंबर का। तो यहाँ से क्या हो गया, ये ऊपर था तो नीचे, ये नीचे था तो ऊपर। उसके बाद क्या करते हैं, दोनों पक्षों में समाकलन करने पर, ऐसे लिखना बस, दोनों पक्षों में समाकलन करने पर, समाकलन करने पर, तो यहाँ समाकलन का निशान लगा देना इस प्रकार, समाकलन डी वाई बटा वन प्लस वाई स्क्वायर और समाकलन डी एक्स बटा one plus x square. Clear है? इसी चीज को लिखा हूँ बस, और बस क्या लगा दे समाकलन का निशान। तो समाकलन करते तो याद रखना क्या होता है, one by one plus x square बराबर होता है टेन इनवर्स एक्स, ये फार्मूला है, इसको याद रखना। और वैसे ये वाई है तो ये क्या हो जाएगा टेन इनवर्स वाई। क्लियर हुआ? ये फार्मूला है। अब याद रखना यहाँ अपने मन से सी जोड़ते हैं, लेकिन अब जरूरत के हिसाब से सी को हम टेन इनवर्स सी भी लिख देते हैं, क्योंकि टेन टेन है तो टेन इनवर्स लेना, लॉग भी ले लेते हैं, अपने हिसाब से लेते हैं। तो यहाँ अपने हिसाब से क्या ले लेंगे हम, टेन इनवर्स सी ले लेंगे, जो एक अचर है, जैसे सी लेते हैं ना केवल सी, तो चूंकि एक फार्मूला बनाएंगे। अब देखो हम टेन को इधर ले आएंगे तो ये क्या हो जाएगा टेन इनवर्स वाई, ये प्लस को उल्टा क्या हो जाएगा माइनस हो जाएगा टेन इनवर्स एक्स बराबर ये टेन इनवर्स सी, इसको अपने मन से लिए है ना। अब इसे फार्मूला लगे कि इसका त्रिकोणमिति में याद होगा tan inverse x minus tan inverse y वाला, तो क्या होता है इसका फार्मूला होता है टेन इनवर्स, चूंकि इसमें वाई पहले इसलिए क्या हो जाएगा वाई माइनस एक्स बटा वन प्लस वाई एक्स या एक्स वाई, ऐसा लिख सकते हो। ये क्या हो गया टेन इनवर्स सी, ये फार्मूला है ना tan inverse x minus y का, tan inverse x minus y बटे वन प्लस एक्स वाई, चूंकि वाई पहले इसलिए वाई माइनस एक्स हो गया। अब यहाँ से ये टेन और टेन कैंसिल हो जाएगा तो क्या बचेगा वाई माइनस एक्स बटा वन प्लस वाई एक्स, इसको हम एक्स वाई लिख सकते हैं, बराबर क्या हो गया सी। ये क्या है इसका उत्तर है। क्लियर है? दो नंबर सवाल इस प्रकार का आता है।
एक और सवाल देखते हैं इसी प्रकार, इसमें भी क्या करना है, वाई वाई एक साइड, एक्स एक्स एक साइड, अवकल समीकरण को हल कीजिए ऐसा लिखा रहता है। तो सबसे पहले देखना है यहाँ पर इसको क्या करना है, ये d y by d x वैसा ही लिख दिया बराबर। यहाँ से देखना सबसे पहले ये क्या करना है, ये वन प्लस वाई को वैसे ही लिख दो। इन दोनों में देखो कॉमन क्या निकलेगा, एक्स, एक्स कॉमन निकलेगा तो क्या हो जाएगा प्लस एक्स, तो यहाँ कुछ नहीं है मतलब एक, और यहाँ पर क्या बचा वाई। समझ में आया। अब देखना यहाँ से, अब दोनों में देखना, दोनों में कॉमन क्या है वन प्लस वाई, यहाँ कुछ नहीं है मतलब एक, और यहाँ पर क्या बचा एक्स। समझ में आया। देख लो यहाँ पर वन प्लस वाई छाप दिया, यहाँ पर दोनों में कॉमन क्या एक्स, तो एक्स निकला तो यहाँ वन और यहाँ क्या बचा वाई। अब देखो दोनों में कॉमन क्या है वन प्लस वाई, तो यहाँ पर क्या बचेगा वन और यहाँ पर एक्स। अब क्या करना, वाई वाई एक साइड एक्स एक्स एक साइड, तो ये डी वाई हो गया, ये वन प्लस वाई कहाँ आएगा इसके नीचे, और डी एक्स कहाँ आ जाएगा ऊपर। क्लियर हुआ। अब दोनों पक्षों में क्या करने पर, समाकलन करने पर, तो यहाँ पर लिख देना दोनों पक्षों में समाकलन करने पर, दोनों पक्षों में समाकलन करने पर, समाकलन करने पर, तो ये हो जाएगा इस प्रकार समाकलन डी वाई बटा वन प्लस वाई, ये समाकलन हो जाएगा one plus x d x. देखो इसी को पूरा छाप दिया हूँ, ये वाले को, इसको और इसको, बस समाकलन के निशान लगाया। अब बताया था जैसे वन बाई एक्स का लॉग एक्स, तो one by one plus y का हो जाएगा log one plus y, formula होता है ना, याद रखना। और यहाँ देखो वन का होता है एक्स होता है, याद रखना, ये वन की जगह डी एक्स हो जाएगा और डी एक्स का होता है एक्स, और एक्स का समाकलन होता है एक्स स्क्वायर बटे दो। ठीक है, इसमें एक्स में याद रखना कुछ नहीं है तो मतलब एक रहता है, तो उसमें एक बढ़ा देते हैं तो एक और एक दो, और उसी को कहाँ लिखते हैं नीचे में। और वैसे एक का गुणा डी एक्स हम करेंगे डी एक्स, और डी एक्स का समाकलन होता है एक्स, और यहाँ पर प्लस सी जोड़ देना अचर है। क्लियर हुआ, बहुत ही आसान है, इस प्रकार सवाल आएगा ही आएगा।